Hello students, welcome to my YouTube channel. हम Class 8th maths के Pole Star में से सैंपल पेपर नंबर टू कर रहे हैं। इसका पार्ट ए, बी और सी जो है वो हम ऑलरेडी कर चुके हैं। आज हम इस वीडियो लेक्चर में जो है इसका पार्ट डी सोल्व करेंगे। अगर आपने अभी तक लास्ट वीडियोस नहीं देखी हैं पार्ट ए, बी और सी की, तो आप चैनल पे जाके जो है वो उनको देख सकते हैं। तो चलिए पार्ट डी जो है वो शुरू करते हैं। इसमें जो है वो हमारे पास सिक्स मार्क्स के क्वेश्चन है। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, draw a pie chart showing the following information. The table shows the colour preferred by the group of peoples. हमें बोला है कि हमें एक पाई चार्ट बनाना है जिसमें जो है वो कलर्स का बताया गया कि किस कलर को कितने लोग पसंद करते हैं। उस डाटा के अकॉर्डिंग हमें जो है वो उसका पाई चार्ट जो है वो ड्रॉ करना है। तो सबसे पहले तो हमें एंगल्स फाइंड आउट करने होंगे, सेंट्रल एंगल फाइंड आउट करने होंगे हर कलर के लिए। तो हमारे पास क्या है, हमारे पास कलर कलर्स हैं। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन कर रहे हैं। हमारे पास कलर्स है और नंबर ऑफ पीपल्स। एक हम एंगल्स निकालेंगे तो एंगल्स का हम बना लेते हैं। ब्लू कलर क्या क्या है, ब्लू कलर, एक तो ब्लू कलर है हमारे पास, उसको अठारह लोग पसंद करते हैं। ग्रीन कलर है, उसको नाइन लोग पसंद करते हैं। और हमारे पास रेड कलर है, इसको सिक्स लोग पसंद करते हैं। और हमारे पास येलो कलर है और इसको तीन लोग जो है वो पसंद करते हैं। हमें सेंट्रल एंगल फाइंड आउट करने हैं सबके, तो पहले सेंट्रल एंगल फाइंड आउट करेंगे फॉर ब्लू कलर के लिए। वो कैसे निकलेगा, टोटल एंगल जो होता है वो तीन सौ साठ डिग्री का होता है सर्कल के अंदर। यहाँ पे कितने हिस्से बनेंगे, अठारह प्लस नाइन करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा सत्ताईस, सत्ताईस प्लस थ्री करेंगे तीस, तीस प्लस सिक्स करेंगे तो यह आ जाएगा छत्तीस। तो हमें तीन सौ साठ को डिवाइड करना है छत्तीस के साथ और मल्टीप्लाई करना है अठारह के साथ, तो ये हमारे पास आ जाएगा यहाँ पे टेन, तो ये हो गया हमारा एक सौ अस्सी डिग्री। तो ब्लू के लिए एंगल कितना है, एक सौ अस्सी डिग्री का। अब हमें सेम सेंट्रल एंगल निकालना है फॉर ग्रीन कलर के लिए। उसके लिए कैसे निकालेंगे, फिर से इसको डिवाइड तीन सौ साठ को डिवाइड करेंगे छत्तीस के साथ और मल्टीप्लाई करेंगे जितने लोग ग्रीन को पसंद करते हैं नाइन, तो नाइन के साथ मल्टीप्लाई कर देंगे। इसको काटेंगे, ये आ जाएगा दस, नाइन को दस से मल्टीप्लाई करेंगे तो नब्बे डिग्री। तो ग्रीन के लिए सेंट्रल एंगल आ गया नब्बे डिग्री का। उसके बाद हमारे पास है रेड, सेम वैसे ही होगा, थ्री सिक्सटी को डिवाइड करेंगे थर्टी सिक्स के साथ। कितने लोग पसंद करते हैं, छः लोग पसंद करते हैं। इसी को काटेंगे तो दस, दस को सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्सटी डिग्री आ जाएगा। उसके बाद येलो है, थ्री सिक्सटी को डिवाइड करेंगे थर्टी सिक्स के साथ, मल्टीप्लाइड बाय थ्री करेंगे, तीन लोग पसंद करते हैं तो ये दस आ जाएगा, ये हो जाएगा हमारे पास थर्टी डिग्री। तो ये आ गया हमारे पास सेंट्रल एंगल सभी। अब जो है वो हम इसका पाई चार्ट बना लेंगे। मैं रफ बना रहा हूँ, आप जो है वो इसको डी से बना सकते हो, कंपास से बना सकते हो, जैसे भी आप चाहो तो इसको ड्रॉ कर सकते हो। सर्कल है उसमें एक सौ अस्सी डिग्री यानी कि एक स्ट्रेट लाइन जो कि इसके सेंटर में से होकर गुजरेगी। ये किसके लिए हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा ब्लू कलर के लिए। उसके बाद नाइन्टी के लिए नाइन्टी डिग्री बनाएंगे, नाइन्टी डिग्री का एंगल, तो ये नाइन्टी डिग्री का हो जाएगा एंगल। और ये हमारा कौन सा हो गया, ये हमारा ग्रीन हो गया। इसके बाद एक थर्टी डिग्री का, ये हमारा थर्टी डिग्री का हो गया जो कि हमारा रिप्रेजेंट करेगा येलो कलर को। और ये हमारा सिक्सटी डिग्री का हो गया जो कि रिप्रेजेंट करेगा रेड कलर को। तो ये हमारा पाई चार्ट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, अ ग्रुप, उसका चॉइस का क्वेश्चन है हमारे पास। A group of three sixty peoples were asked to vote for their favourite season from the three seasons rainy, winter and summer. तीन सौ साठ लोगों को जो है वो अपने अपने फेवरेट जो है वो सीजन के लिए वोट करने के लिए बोला गया। तीन सीजन है, रेनी, विंटर एंड समर, जो है वो अलग अलग लोगों ने अलग अलग जो है वो अपनी वो बताई है। तो फिर से सेम वैसे ही इनके लिए सेंट्रल एंगल निकालेंगे हम, सेंट्रल एंगल निकाल लेंगे। सेंट्रल एंगल फॉर पहले तो हम और वाला सम कर रहे हैं, सेंट्रल एंगल फॉर समर के लिए निकाल लेते हैं। कैसे निकलेगा, टोटल एंगल कितना है थ्री सिक्सटी का, टोटल पर्सन कितने हैं थ्री सिक्सटी के, उसको मल्टीप्लाई क्या करेंगे, समर को कितने लोगों ने वोट किया, समर को जो है वो नब्बे लोगों ने वोट किया, तो इसको नब्बे से मल्टीप्लाई करेंगे, ये कैंसिल ही हो जाएगा, यहाँ पे वन आ जाएगा, वन को नाइन्टी से मल्टीप्लाई करेंगे नाइन्टी डिग्री आ जाएगा। सेंटर एंगल फॉर समर आ गया नाइन्टी डिग्री। ऐसी जो है वो हम रेनी के लिए निकाल लेंगे। टोटल एंगल थ्री सिक्सटी का है, तीन सौ साठ लोगों ने वोट किया और कितने लोग जो है वो रेनी को पसंद करते हैं वो एक सौ बीस है, तो ये कट के फिर से वन दे देगा और ये हमारे पास आ जाएगा एक सौ बीस डिग्री। उसके बाद है हमारा विंटर, तो विंटर जो है वो टोटल थ्री सिक्सटी एंगल होगा, थ्री सिक्सटी लोगों ने वोट किए। और विंटर के लिए जो वोटिंग है वो वन फिफ्टी डिग्री के एंगल की है, तो ये कट जाएगा, तो ये हमारे पास आ जाएगा वन फिफ्टी डिग्री। तो ये तीन एंगल्स आ गए सेंट्रल एंगल। तो ये तीनों एंगल जो है हम अपने सर्कल के अंदर ड्रॉ करके सेम ऐसी पाई चार्ट जो है वो ड्रॉ कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, अच्छा आगे है पाई चार्ट, इसका ड्रॉ नहीं करना है। इसके बाद which season get the most vote, किस सीजन ने जो है सबसे ज्यादा वोट लिए, तो विंटर को जो है वो सबसे ज्यादा वोट मिले हैं। Find the central angle for each of the sector, वो हमने निकाल लिया। समर का नब्बे आया, रेनी का एक सौ बीस आया और विंटर का वन फिफ्टी आया। ड्रॉ पाई चार्ट, तो अब सेंट्रल एंगल निकल गए तो उसकी हेल्प से हम इसका पाई चार्ट भी जो है वो ड्रॉ कर लेंगे। नेक्स्ट है a cuboid is of dimension fifty centimeter, forty centimeter and thirty centimeter. How many small cubes with the side six centimeter can be placed in the given cuboid? हमें बोला गया है कि एक बड़ा क्यूबॉइड है जिसकी डायमेंशंस हमें गिवन है, उस क्यूबॉइड के अंदर हम छोटे छोटे क्यूब्स जिनकी साइड सिक्स सेंटीमीटर है वो कितने क्यूब्स के अंदर रख सकते हैं। तो हमें क्या करना है, बेसिकली सबसे पहले हम निकालेंगे volume of cuboid. Volume of cuboid निकालते हैं सबसे पहले हम, volume of cuboid. Volume of cuboid होता है हमारे पास L into B into H. हमें जो है वो लेंथ कितनी गिवन है, लेंथ हमें गिवन है फिफ्टी, ब्रेथ हमें फोर्टी गिवन है और हाइट हमें थर्टी गिवन है। तो इन सबको मल्टीप्लाई कर लो, ये हमारे पास हो जाएगा फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, ट्वेंटी को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे सिक्सटी, तो ये हो जाएगा हमारे पास सिक्सटी थाउजेंड सेंटीमीटर क्यूब। ये आ गया हमारे पास वॉल्यूम ऑफ क्यूबॉइड। अब हम वॉल्यूम ऑफ क्यूब निकाल लेंगे। Volume of cube, volume of cube होता है ए का क्यूब, और ए हमें साइड कितनी गिवन है सिक्स, सिक्स का क्यूब करेंगे तो आ जाएगा टू वन सिक्स। अब हमें निकालना है कितने नंबर ऑफ क्यूब्स आ जाएंगे, नंबर ऑफ क्यूब्स जो कि उसके अंदर फिट हो सकेंगे क्यूबॉइड के अंदर, वो कैसे आएंगे, वॉल्यूम ऑफ क्यूबॉइड को डिवाइड कर देंगे वॉल्यूम ऑफ क्यूब के साथ, तो हमारे पास आंसर आ जाएगा। आप इसको डिवाइड कर लीजिएगा, आपका जो है वो आंसर आ जाएगा। इसको डिवाइड करने से अप्रोक्सीमेटली वन सेवन सेवन आएगा शायद। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
A suitcase with measures eighty centimeter, forty-eight centimeter and twenty-four centimeter to be covered with a tarpaulin cloth. How many meter of tarpaulin of width ninety-six centimeter is required to cover such hundred such suitcase? हमारे पास एक सूटकेस है जिसकी जो है वो डायमेंशंस गिवन है हमें, उसको हमें जो है वो कपड़े के साथ जो है वो रैप करना, लपेटना है। ऐसे सौ सूटकेस हैं जिनको हमें लपेटना है, तो उसके लिए हमें कितना लेंथ का जो है वो क्लोथ चाहिए अगर उसकी चौड़ाई जो है वो छियानवे सेंटीमीटर है। तो हमें जो है क्योंकि उसको रैप करना है, उसको कवर करना है, तो हमें टोटल सरफेस एरिया निकालना होगा सूटकेस का। तो total surface area of suitcase निकालेंगे। Total surface area, total surface area का फॉर्मूला क्या होता है? Total surface area of cuboid बनेगा ये हमारे पास। तो क्यूबॉइड का जो टोटल सरफेस एरिया होता है वो होता है हमारे पास two into L B plus B H plus H N. Two into L B कितना गिवन है हमें, एल जो है वो हमें फोर्टी, एल जो है वो हमें एट्टी सेंटीमीटर गिवन है, एट्टी इंटू बी कितना है forty eight plus forty eight into twenty four plus twenty four into eighty. तो ये हमारे पास हो गया टोटल टोटल सरफेस एरिया का फॉर्मूला। वैल्यूज हमने पुट कर लिए, अब इनको मल्टीप्लाई कर लेंगे बस। इनको मल्टीप्लाई करके हमारे पास ये आ जाएगा। उसके बाद इन सबको ऐड करेंगे तो ऐड करके हमारे पास आ जाएगा one three eight two four. इसको फिर हमें जो है वो सॉरी ये टू के साथ मल्टीप्लाई करके इतना हमारे पास आ जाएगा। ये पूरे को सोल्व करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा one three eight two four centimetre. ये सेंटीमीटर में साथ था सारा कुछ, तो हमारे पास सेंटीमीटर स्क्वायर जो है ये एरिया आ जाएगा एक सूटकेस का। क्योंकि हमारे पास हंड्रेड सूटकेस है इसीलिए total surface area of hundred suitcase निकालना होगा हमें। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, एक को जो है वो हंड्रेड के साथ मल्टीप्लाई कर देंगे। एक का कितना one three eight two four, इसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारे पास आ जाएगा one three eight two four zero zero. अब हमें क्या करना है, हमें लेंथ पता करनी है। तो length of cloth is equal to आ जाएगी लेंथ ऑफ क्लॉथ जो कि हमें फाइंड आउट करनी है, वो कैसे आएगी, one three eight two four double zero को डिवाइड कर देंगे हम जो गिवन विड्थ है हमारे क्लॉथ की। क्लॉथ की विड्थ कितनी है नाइन्टी सिक्स, तो इसको नाइन्टी सिक्स के साथ डिवाइड कर देंगे हम।
इसको सोल्व करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा वन फोर डबल ज़ीरो। तो ये जो है वो हमारे पास आया one four four zero zero, ये आ गया हमारे पास सेंटीमीटर में। अगर हम इसको मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो मीटर में कन्वर्ट करने के लिए जो है वो हमें इसको हंड्रेड से डिवाइड करना होगा, तो वन फोर्टी फोर मीटर जो है वो हमारे पास आंसर आ जाएगी कपड़े की लेंथ। तो इसके साथ ही हमारा जो है वो सैम्पल पेपर नंबर टू जो है वो कंप्लीट होता है। I hope आपको ये सैम्पल पेपर अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching, bye bye, take care.